Welcome to A to Z Analysis, मैं हूं Alex Joshi। हाल ही में क्या है कि OPEC कंट्रीज़ ने एक सहमति जताई थी कि हम नवंबर से 20 लाख बैरल प्रतिदिन Oil Production में कटौती करेंगे। अब इसके पीछे रीज़न क्या था कि इन्होंने ये क्यों कहा था और उसके बाद जो बाइडेन ने क्या कहा और इसका क्या रिजल्ट निकलने वाला है वर्ल्ड वाइड, तो हम उन सभी को देखेंगे। तो देखो, ये सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि OPEC कंट्रीज़ ने ये बात कही क्यों थी। OPEC कंट्रीज़ ने ये बात इसलिए कही थी कि Oil Production में कटौती करने के लिए जब वेस्टर्न कंट्रीज़ ने यहाँ पर सेंशंस लगा दिए थे, किस पर? वेस्टर्न कंट्रीज़ ने सेंशन लगा दिए थे रसिया पर कि हम आपसे इतने पैसे में, कि इन्होंने फिक्स रेट कर दी थी कि इतने रुपीज़ में हम आपसे ऑयल खरीदेंगे और उससे ज़्यादा हम आपको पैसे नहीं देंगे। तो अब रसिया ने, आपके दिमाग में आएगा कि अब रसिया कहता है कि वेस्टर्न कंट्रीज़ को आप हमसे ऑयल मत खरीदो, हम दूसरे कंट्रीज़ को भेज देंगे। तो उन्होंने क्या किया था कि रसिया पर यह भी पाबंदी लगा दी थी कि हम जितने में ऑयल आप दोगे उतने में ही जो वर्ल्ड वाइड जितनी भी बची हुई कंट्रियाँ हैं उनको भी आपको उतने ही पैसे में देना पड़ेगा। तो इसी को देखते हुए OPEC कंट्रीज़ ने ये सोच लिया कि अगर इन्होंने रसिया पर ये चीज़ थोप दी है तो कल को ये OPEC पर भी ये सेंशंस लगा सकते हैं कि जितने रुपए में हम तेल खरीदेंगे उतने ही रुपए में तुम्हें वर्ल्ड वाइड तेल बेचना पड़ेगा। अब और कंट्रीज़ क्यों माने वेस्टर्न कंट्रीज़ की बात, इसका भी बड़ा रीज़न है क्योंकि वेस्टर्न का एक ग्रुप है, अब इसमें अमेरिका भी शामिल है, तो जो बची हुई कंट्रियां हैं उनको ज़रूरत पड़ती है वेस्टर्न से भी, अमेरिका से भी बड़ी। तो इस चीज़ को देखते हुए उनको एक चीज़ का डर भी रहता है कि इन्होंने सेंसस लगाया है तो हमें इसके अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा। तो यहाँ पर OPEC कंट्रीज़ हैं, वर्ल्ड वाइड आपको पता होगा कि वर्ल्ड वाइड जितना Oil Production होता है उसका 80% oil production only OPEC countries करती है, जिसमें से 13 कंट्रीज़ इसकी मोस्ट है कि जो वर्ल्ड का 80% यहाँ पर क्या करती है, Oil Production करती है। वैसे OPEC कंट्री में यहाँ 20 के करीब सदस्य है, लेकिन 13 इंपॉर्टेंट है। अब बाइडेन ने ये कहा कि अगर यहाँ पर तेल में गिरावट की जाती है, प्रोडक्शन में गिरावट की जाती है, तो इससे क्या होगा कि OPEC में जो कंट्रीज़ है जिनका प्रो-, जिनका कंट्रीब्यूशन कम है, उनकी अर्थव्यवस्था पर यहाँ पर क्या है, गहरा असर दिखने वाला है, उनकी अर्थव्यवस्था खराब हो जाएगी। अब आप ये समझ सकते हो कि अमेरिका अपने आप को सरपंच समझता है वर्ल्ड वाइड का, जिसका, जिसका मेन मकसद है कि हम अर्थव्यवस्था सुधारेंगे वर्ल्ड वाइड। देखो ऐसा है कुछ नहीं, सब अपना अपना यहाँ पर फ़ायदा देखते हैं। तो ये इनका कहना है कि OPEC कंट्रीज़ को तेल में यहाँ पर प्रोडक्शन में कटौती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कुछ कंट्रीज ऐसे हैं जो मोस्टली यहाँ पर Oil Production पे ही चलते हैं, तो उनकी इकोनॉमी ख़राब हो जाएगी। अब अ-, अमेरिका का यह भी मानना है कि ये सारा किया धराया सब रसिया के इशारों पर हुआ है, तो ये रसिया के कहने पर इन्होंने किया है। जबकि OPEC कंट्रीज ने साफ कर दिया कि हमने रसिया के कहने पर यहाँ कुछ नहीं किया, हमने हमारी जो कोरोना टाइम पर इकोनॉमी ख़राब हुई थी उसको सुधारने के लिए हम यहाँ पर क्या है Oil Production में कटौती कर रहे हैं। लेकिन इससे कोई कोई ज़्यादा दिमागधारी अर्थशास्त्री होगा वही दिमाग लगा सकता है कि जब आपके कोविड नाइन्टीन के समय आपके यहाँ पर क्या है कि अर्थव्यवस्था खराब हुई थी तो आप ऑयल कटौती करके कैसे अर्थव्यवस्था को सुधार सकते हो वापस। देखो इसका तो दिमाग लगाना थोड़ा बड़ी कठिन बात है, लेकिन अब अमेरिका चाहता है कि यह वेस्ट OPEC की एक बड़ी भूल है Oil Production में कटौती करना। क्यों अमेरिका इससे बौखला गए इस चीज़ को देखते हुए। अमेरिका पर इसका कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला है क्योंकि इन्होंने कर रखा है पहले से ही बहुत ज़्यादा तेल का स्टॉक इन्होंने कर रखा है। अगर वर्ल्ड वाइड भी अगर ये किसी को सस्ते दामों में तेल बेचना चाहिए तो आराम से बेच सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करेगा। ये अपना खुद का स्टॉक है इनका, तो ये चाहता है कि ये Oil Production करें और वर्ल्ड वाइड इकोनॉमी ठीक रहे, जिससे अमेरिका का दबदबा बना रहे। तो ये अपना फ़ायदा देखते हैं, अमेरिका ऑलवेज अपना फ़ायदा देखता है इस चीज़ के लिए। तो आपको क्या सही लगता है कि इनका Oil Production में कटौती होना ठीक है या गलत है? लेकिन रियलिटी ये है कि अगर Oil Production में कमी होती है तो हमारे इंडिया में इसका इनकी ऑयल की जो प्राइसेज है डेफिनेटली यहाँ पर बढ़ने वाली है। तो हमारे इंडिया के प्रोस्पेक्टस से देखा जाए तो हमारे को इसका नुकसान होने वाला है क्योंकि यहाँ प्राइस राइज होंगी और हमारा यहाँ पर क्या है जो पेट्रोल डीजल है इनके प्राइसेज यहाँ पर बढ़ने वाले हैं। तो ऑल, ऑल ओवर हमारे इंडिया के प्रोस्पेक्टस से देखा जाए तो हमारे लिए तो बिल्कुल नेगेटिव इफेक्ट है। अगर अमेरिका को चुनौती दे रहे हैं ये कंट्रीज़ तो इसके लिए सही है या गलत है तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।